Welcome to shorthand helpline. Good morning stenography series में आप सभी का स्वागत है, जहां आपको मिलता है प्रतिदिन 80, 90, 100, 110 और 120 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन, वो भी प्रतिदिन। डिक्टेशन की टाइमिंग कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दी जाएगी, तो आपकी जितनी भी स्पीड हो आप अपने हिसाब से डिक्टेशन लिख सकते हैं। उसके पहले हम उनके कठिन वर्ड्स और outlines को देख लेते हैं। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं outlines को। जिनको भी outlines की आवश्यकता ना हो वो डायरेक्ट डिक्टेशन लिख सकते हैं। इनकाउंटर पर, वैसे अगर इनकाउंटर तो लिख सकते हैं, लेकिन मैंने बताया था अगर उसके साथ पर, में, से आता है तो हम ईजिली उसे जोड़ सकते हैं, हमें अलग से पेन या पेंसिल उठाने की आवश्यकता नहीं है। तो हमने एनकाउंटर लिखा, न, क और ट को बड़ा किया तो टर जुड़ गया, इनकाउंटर और पर छोटा सा पर जोड़ देते हैं इसमें। खुले तौर पर, ये एक रूल होता है, जो तौर पर आता है तो जो भी हम शब्द लिखते हैं पहले वाले उसी को बड़ा करके और छोटा सा पर जोड़ देते हैं। ऐसे ही सेम आया खुले तौर पर, सीधे तौर पर, तो ख और ल हमने लिखा और ल को बड़ा करके पर जोड़ दिया, तो ये हो गया खुले तौर पर। नेक्स्ट सीधे तौर पर, तो वही है स और ध लिखा हमने और उसे बड़ा करके पर जोड़ दिया। कार्य प्रणाली पर, अगर ओनली कार्य आता तो क में र का आंकड़ा फिर य का आंकड़ा लगाते, लेकिन इसमें आया है प्रणाली, तो कार्य कर और प्रणाली और पर इसमें जोड़ देंगे। चर्चित कांड, तो चर्चित के लिए च में र का आंकड़ा, उसे बड़ा करेंगे तो फिर से च जुड़ेगा और त का आंकड़ा, कांड के लिए क और ड। मार गिराया जाना, तो म पे आ की मात्रा इसलिए लाइन के ऊपर लिखेंगे मार, और ग में र का आंकड़ा गिराया और य गिराया, और जाना के लिए ज और न का आंकड़ा। एक धारणा यह भी है कि यह हमेशा एक साथ आता है, इसलिए हमने एक साथ बनाया है, लेकिन अगर आप 80 की डिक्टेशन लिख रहे हैं तो अलग अलग भी बना सकते हैं, क्योंकि बहुत सारा टाइम मिलता है। तो एक और एक के लिए क हमने लिखा है, धारणा के लिए धम र का आंकड़ा फिर न, और यह भी है कि का रूल अप्लाई कर दिया है। संवैधानिक व्यवस्था, तो संवैधानिक के लिए श और व, जैसे संविधान लिखते हैं वैसे संवैधानिक लिखा हमने एंड उसमें व्यवस्था जोड़ दिया। न्यायपालिका, न्यायपालिका के फिक्स आउटलाइन है ये, आप इसे देख लीजिए। न प में ल का आंकड़ा फिर क। न्याय व्यवस्था, तो न में या की मात्रा इसलिए लाइन के ऊपर लिखेंगे, न्याय यानी न और य, और इसमें व्यवस्था जोड़ के और डैश लगा करके में जोड़ देंगे। में होता, पर होता, से होता, तो हम डैश लगा करके जोड़ सकते हैं। राजनीतिक नेतृत्व, राजनीतिक मैंने कई बार आपको बताया है कि र, न और क लिखते हैं, लेकिन अगर उसके साथ कुछ एक्स्ट्रा शब्द आता है तो हम उसे और छोटा करने का प्रयास करते हैं। र फिर न और क। और नेतृत्व की फिक्स आउटलाइन होती है, फिक्स शब्द चिन्ह कहें या फिर एक और होता है, तो आप लोग कहेंगे कि हमारे सर ने तो ऐसे बताया, तो दोनों होता है, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है।
shorthand एक ऐसी चीज़ है जो कई तरीके से लिखी जाती है लेकिन रूल पे ही लिखी जाती है। तो नेतृत्व के लिए न को बड़ा करके फिर व का आंकड़ा लगा देते हैं, या फिर न लिखे त्व का जो उपसर्ग प्रत्यय होता है वो लगा दे। नेक्स्ट है किया जा रहा हो, तो किया का शब्द चिन्ह होता है क, लाइन कट करके लिखते हैं और ज को बड़ा करेंगे तो रहा रही रहे जुड़ जाएगा और हो की का आंकड़ा लगा देंगे। बंधा रही थी, तो बंधा के लिए ब का आंकड़ा फिर न और ध को बड़ा करेंगे तो रहा रही रहे जुड़ जाएगा, बंधा रही, और थी के लिए थ हमने जैसे लिखते हैं वैसे ही मात्रा लगा देंगे वहां पे। तो ये तो रही जागरण की। अब देख लेते हैं हिंदुस्तान के लिए सामूहिक दुष्कर्म, तो सामूहिक के लिए श और म और ह का आंकड़ा फिर क, तो ये हो गया सामूहिक। और दुष्कर्म के लिए द, श और क और म। अब आप कहेंगे कि द इस साइड से बनाते तो ज़्यादा बेटर होता, लेकिन हमें ये भी ध्यान रखना पड़ता है कि उसके आने वाला शब्द पहले कौन सा है। अगर क आ रहा है तो उसके बाद अगर हम द में र का आंकड़ा या ल का आंकड़ा नहीं लगाते हैं तो वो द इस साइड से लिखना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, और अगर स्पीड में लिखेंगे तो और भी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा एंड हमें पढ़ने में दिक्कत होगी। तो इसलिए हम प्रयास करते हैं कि हम अच्छा से अच्छा आउटलाइन बनाएं और कोई डिफ़िकल्टीज ना हो हमें लिखते टाइम या फिर पढ़ते टाइम। नेक्स्ट है आम आदमी के साथ, तो आम आदमी के लिए म लिखेंगे और द और म और फिर ई का मात्रा लगा देंगे या फिर आंकड़ा लगा देंगे और के साथ का रूल अप्लाई कर देंगे। जनाक्रोश के दबाव में, तो जनाक्रोश के लिए ज में न, सॉरी ज का आंकड़ा फिर न, क में र का आंकड़ा फिर श का आंकड़ा, जनाक्रोश। और के दबाव में ये रूल है जो अभी मैंने बताया नहीं है आपको, चूँकि रूल वाली वीडियो अभी बन नहीं पा रही है, लेकिन जल्दी बहुत सारे रूल हैं जो हमने बना करके रख लिए हैं लेकिन वीडियो नहीं बनाया है स्टेनो हेल्पलाइन पर, जल्दी ही वो वीडियो आपको मिल जाएगी। तो ये के दबाव में का रूल है, के के लिए डैश लगाया और द और ब और फिर व का आंकड़ा और में लगा दिया हमने। नेक्स्ट है न्यायिक तंत्र, तो न्यायिक के लिए वैसे तो न फिर य फिर क लिखते हैं, लेकिन इसे हमने छोटा करने का प्रयास किया है ताकि न के बाद य और क लिखना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, क्योंकि न फिर य और फिर या तो हम बैक जाएं तो shorthand में बैक भी नहीं जा सकते, क्योंकि बैक आएंगे तो हमें ज़्यादा टाइमिंग खर्च करनी पड़ेगी एंड हमारी स्पीड स्लो हो जाएगी। तो हमने इसमें बीच में य का आंकड़ा लगा दिया है, फिर क लिख दिया है न्यायिक। और तंत्र के लिए त को बड़ा करके और न का आंकड़ा लगा दिया तो तंत्र हो गया। शर्मनाक प्रमाण है, तो शर्मनाक के लिए श और र नीचे वाला, फिर म न क, या फिर अगर आप चाहें तो न न लिख के डायरेक्ट म न का आंकड़ा फिर क लिख सकते हैं और प्रमाण है जोड़ देंगे इसमें। गौर करना होगा कि, तो ग में र का आंकड़ा और करना पूरा लिखा कर करके करना तो होता है, लेकिन अगर आप चाहें तो पूरा लिख सकते हैं ताकि हमें पढ़ने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो करना और होगा की के लिए डैश लगा दिया है। कुछ करना ही होगा, तो कौन कुछ का शब्द चिन्ह होता है कुछ, और करना और ही एक और एक्स्ट्रा है तो ही होगा लगा देंगे इसमें। ओछी निगाह से, तो ओछी के लिए अ का आंकड़ा जैसे लगाते हैं वैसे ओ का आंकड़ा लगाएंगे और छी के लिए छ और निगाह न ग और ह और डैश लगा करके से, जैसे मैंने बताया था से में पर आता है तो हम इजीली उसे लिख सकते हैं किसी भी शब्द के बाद। नीति नियंताओं, नीति नियंता कई बार आया है लेकिन बहुत से लोग इसे बार बार पूछते हैं क्योंकि ये शब्द में आता ही है बहुत सारे डिक्टेशंस में। तो अता नेता नीति का शब्द चिन्ह होता है और न से कट करेंगे तो नियंता और बहुवचन की बिंदी लगा देंगे तो नीति नियंताओं। अश्लीलता, अश्लीलता के लिए लिखेंगे अ का डैश लगाएंगे, फिर श और त लगाएंगे, फिर ल और त का आंकड़ा। तो ये हो गया अश्लीलता। अगर आप चाहें तो अ फिर श लिख सकते हैं, फिर ल और फिर त का आंकड़ा लगा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको त दिख रहा होगा क्योंकि यह स बनाना है इसे। सामाजिक समस्या, तो समाज का शब्द चिन्ह होता है स और ज, और क आता है तो क लिख सकते हैं या फिर क से कट कर सकते हैं, लेकिन हम प्रयास करते हैं कि पेंसिल या पेन ज़्यादा ना उठाएं। तो सामाजिक उसी में क जोड़ दिया हमने एंड समस्या की आउटलाइन लिख दी है इसमें। फफ्तियाँ कसते हैं, तो फफ्तियाँ के लिए फ और जस्ट उसे बड़ा करेंगे तो ब जुड़ जाएगा और त उसे बहुवचन बनाने के लिए लास्ट में बहुवचन का मात्रा लगा देंगे। कसते हैं के लिए क लिखेंगे, क के लिए क पूरा लिखेंगे और श का आंकड़ा फिर त और है का आंकड़ा लगा देंगे। और कसता है ना पढ़ लें, इसलिए हमने एक ही मात्रा सेकंड प्लेस पर लगा दी है। तो ये तो रही आउटलाइन। अब बढ़ते हैं हम डिक्टेशन की तरफ, जो कि है डिक्टेशन नंबर 164 यानी 164। तो सबसे पहले मिलेगा आपको हिंदुस्तान, फिर जागरण, फिर हिंदुस्तान, फिर जागरण, और उसके बाद 120 शब्द प्रति मिनट में मिलेगा हिंदुस्तान एंड जागरण। तो चलिए देख लेते हैं 80 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन। स्टार्ट। इनकाउंटर पर पुलिस की कहानियों को सच मानने का चलन अपने देश में कभी नहीं रहा, यहाँ तक कि वे भी ऐसी कहानियों को सच नहीं मानते जो खुले तौर पर इनकाउंटर का समर्थन करते हैं और इसे ज़रूरी भी मानते हैं। लेकिन फिर भी हैदराबाद दुष्कर्म मामले के 4 आरोपियों के रात अंधेरे में हुए इनकाउंटर की जो कहानी तेलंगाना पुलिस ने पेश की है, उस पर सीधे तौर पर शक करने का हमारे पास कोई आधार नहीं है। हालांकि अगर उसकी कहानी सही मान ली जाए तब भी वह पुलिस की कार्यप्रणाली पर बहुत सारे सवाल खड़े करती है। यह तो पूछा ही जाएगा कि पुलिस ने ऐसी स्थितियां क्यों बनने दी जिसमें इतने बड़े और चर्चित कांड के आरोपी भागकर बच निकलने की सोच सकें। जाहिर है, अगर लीपापोती नहीं हुई और मामले की ठीक से जांच हुई तो बहुत सारे सच सामने आ जाएंगे। लेकिन इस मामले में ज़्यादा चिंता की बात कुछ दूसरी है। इस मामले में जिस तरह से खुशियां मनाने की खबरें आ रही हैं, वे परेशान करने वाली हैं। खुशियों के इस मनोविज्ञान को समझना ज़्यादा कठिन नहीं है। बेशक इसके पीछे हमारी पुलिस और न्याय व्यवस्था की खामियां हैं, जिनसे यह धारणा बनी है कि देश में अपराधियों को शीघ्र सजा नहीं मिलती और पीड़ित को समय रहते न्याय नहीं मिल पाता। ऐसे में दुष्कर्म के आरोपियों का मार गिराया जाना कुछ लोगों को मानसिक राहत भी दे सकता है। वैसे एक धारणा यह भी है कि इस समय जब लोगों का गुस्सा उबाल पर है, लोगों को मानसिक राहत देने की गरज से ही इनकाउंटर का कदम उठाया गया है। तनाव के माहौल में आम लोगों से ऐसी प्रतिक्रिया की उम्मीद की भी जा सकती है, लेकिन दिक्कत तब आती है जब कुछ संसद सदस्य तक इनकाउंटर का स्वागत करते दिखाई देते हैं। हमने जो संवैधानिक व्यवस्था अपनाई है उसमें सजा देने की जिम्मेदारी न्यायपालिका की है, पुलिस के पास इसका अधिकार नहीं है, जबकि इनकाउंटर वाली सोच पुलिस को यह अधिकार देती दिखती है। यह ठीक है कि न्यायपालिका और न्याय व्यवस्था में बहुत सारी खामियां हैं, लेकिन पुलिस व्यवस्था खामियों से मुक्त हो ऐसा भी नहीं है।
दोषी को पकड़ने और उसे सजा देने की व्यवस्था दुरुस्त हो, इसके लिए पुलिस और न्याय व्यवस्था दोनों में सुधार की ज़रूरत है, जिससे देश का राजनीतिक नेतृत्व हमेशा बचता रहा है। हैदराबाद इनकाउंटर के बारे में भले ही यह दावा किया जा रहा हो कि इसमें दुष्कर्म के अपराधी मार गिराए गए, लेकिन पुलिस की ऐसी सक्रियता के दूसरे खतरे ज़्यादा बड़े हैं और कम से कम यह न्याय का विकल्प तो नहीं ही हो सकती। हैदराबाद की घटना के बाद आम लोगों में जो गुस्सा बना था, उसकी आंच केंद्र और राज्यों की सरकारें महसूस कर रही थीं। दुष्कर्म से जुड़े कानूनों और उसे लेकर पुलिस व्यवस्थाओं को दुरुस्त बनाने की जिस तरह की मांग हर ओर से उठ रही थी, वह बदहाल की उम्मीद बंधा रही थी। ऐसा दबाव निर्भया मामले में भी बना था और कुछ एक बदलावों के बाद जब लोगों का गुस्सा ठंडा पड़ा तो चीज़ें फिर अपने ढर्रे पर लौट गईं। इस बार कुछ बदलाव करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी और एक इनकाउंटर ने ही लोगों का गुस्सा ठंडा कर दिया। जाहिर है, इससे आम लोगों से ज़्यादा राहत की सांस सरकारों ने ली होगी। 80 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है 90 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन के। स्टार्ट होगा 3 सेकंड बाद। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। स्टार्ट। हैदराबाद में सामूहिक दुष्कर्म के 4 आरोपी जिस तरह पुलिस मुठभेड़ में ढेर कर दिए गए, उसे लेकर केवल सवाल ही नहीं उठाए जा रहे हैं, बल्कि खुशी भी जताई जा रही है। पुलिस की कार्रवाई को सही ठहराने और यहाँ तक कि उसे न्याय की संज्ञा देने वालों में आम आदमी के साथ सांसद भी शामिल हैं। ऐसा तब है जब इस मुठभेड़ से जुड़े कई प्रश्न अनुत्तरित हैं और हर कोई इससे अवगत है कि पुलिस कई बार फर्जी मुठभेड़ों को भी अंजाम देती है। फर्जी मुठभेड़ें भीड़ की हिंसा का ही एक रूप है। यह जल्द सामने आना ही न्याय के हित में होगा कि हैदराबाद पुलिस ने जनाक्रोश के दबाव में आकर मुठभेड़ को अंजाम दे दिया या फिर उसने वाकई आत्मरक्षा में सामूहिक दुष्कर्म कांड के आरोपियों को मार गिराया। यदि इस सवाल का जवाब सामने आने के पहले ही एक बड़े वर्ग की ओर से हैदराबाद पुलिस की कार्रवाई को जायज बताया जा रहा है, तो इसकी जड़ में दुष्कर्म के मामलों का बढ़ना, महिला सुरक्षा का सवाल कहीं अधिक गंभीर हो जाना और न्यायिक तंत्र का शिथिल होना है। इस शिथिलता का शर्मनाक प्रमाण है 7 साल पहले देश को दहलाने वाले निर्भया कांड के गुनहगारों की दी गई सजा पर अमल न हो पाना। किसी को सामने आकर यह बताना ही चाहिए कि आखिर निर्भया के गुनहगारों की सजा पर अमल में देरी के लिए कौन जिम्मेदार है। केवल यही नहीं, इस सवाल का जवाब भी मिलना चाहिए कि दुष्कर्म की घटनाओं के निस्तारण में ज़रूरत से ज़्यादा देरी क्यों हो रही है और ऐसे मामलों में दोष सिद्धि की दर इतनी कम क्यों है। क्या निर्भया कांड के बाद कानूनों में तमाम संशोधन यही दिन देखने के लिए किए गए थे? अगर नहीं तो फिर हालात जस के तस बल्कि उससे भी बदतर क्यों दिख रहे हैं? समाज को इन सवालों का जवाब मांगने के साथ ही इस पर भी गौर करना होगा कि दुष्कर्मी तत्व कहीं बाहर से नहीं आते, वे समाज का ही हिस्सा होते हैं।
आमतौर पर ये वही तत्व होते हैं जो सरेआम महिलाओं पर फब्तियां कसते हैं और उन्हें वासना की पूर्ति का साधन मात्र समझते हैं। समाज को अपने बीच सक्रिय ऐसे तत्वों पर लगाम लगाने के लिए कुछ करना ही होगा। वास्तव में एक ओर जहां समाज को महिलाओं को ओछी निगाह से देखने वालों के खिलाफ सक्रिय होने की ज़रूरत है, वहीं दूसरी ओर नीति नियंताओं को यह समझने की ज़रूरत है कि संचार तकनीक के जरिए हो रहे अश्लीलता के प्रसार ने एक गंभीर सामाजिक समस्या का रूप ले लिया है। 90 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है 100 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। ये सारे डिक्टेशन Happy Stenography में अपडेट किए जा चुके हैं, तो आप वहां जा कर के टाइप कर सकते हैं और अपनी मिस्टेक को काउंट कर सकते हैं। स्टार्ट होगा 4 सेकंड बाद। स्टार्ट। इनकाउंटर पर पुलिस की कहानियों को सच मानने का चलन अपने देश में कभी नहीं रहा। यहाँ तक कि वे भी ऐसी कहानियों को सच नहीं मानते जो खुले तौर पर इनकाउंटर का समर्थन करते हैं और इसे ज़रूरी भी मानते हैं। लेकिन फिर भी हैदराबाद दुष्कर्म मामले के 4 आरोपियों के रात अंधेरे में हुए इनकाउंटर की जो कहानी तेलंगाना पुलिस ने पेश की है, उस पर सीधे तौर पर शक करने का हमारे पास कोई आधार नहीं है। हालांकि अगर उसकी कहानी सही मान ली जाए तब भी वह पुलिस की कार्यप्रणाली पर बहुत सारे सवाल खड़े करती है। यह तो पूछा ही जाएगा कि पुलिस ने ऐसी स्थितियां क्यों बनने दी जिसमें इतने बड़े और चर्चित कांड के आरोपी भागकर बच निकलने की सोच सकें। जाहिर है अगर लीपापोती नहीं हुई और मामले की ठीक से जांच हुई तो बहुत सारे सच सामने आ जाएंगे। लेकिन इस मामले में ज़्यादा चिंता की बात कुछ दूसरी है। इस मामले में जिस तरह से खुशियां मनाने की खबरें आ रही हैं, वे परेशान करने वाले हैं। खुशियों के इस मनोविज्ञान को समझना ज़्यादा कठिन नहीं है। बेशक इसके पीछे हमारी पुलिस और न्याय व्यवस्था की खामियां हैं, जिनसे यह धारणा बनी है कि देश में अपराधियों को शीघ्र सजा नहीं मिलती और पीड़ित को समय रहते न्याय नहीं मिल पाता। ऐसे में दुष्कर्म के आरोपियों को मार गिराया जाना कुछ लोगों को मानसिक राहत भी दे सकता है। वैसे एक धारणा यह भी है कि इस समय जब लोगों का गुस्सा उबाल पर है, लोगों को मानसिक राहत देने की गरज से ही इनकाउंटर का कदम उठाया गया है। तनाव के माहौल में आम लोगों से ऐसी प्रतिक्रिया की उम्मीद की भी जा सकती है, लेकिन दिक्कत तब आती है जब कुछ संसद सदस्य तक इनकाउंटर का स्वागत करते दिखाई देते हैं। हमने जो संवैधानिक व्यवस्था अपनाई है, उसमें सजा देने की जिम्मेदारी न्यायपालिका की है, पुलिस के पास इसका अधिकार नहीं है, जबकि इनकाउंटर वाली सोच पुलिस को यह अधिकार देती दिखती है। यह ठीक है कि न्यायपालिका और न्याय व्यवस्था में बहुत सारी खामियां हैं, लेकिन पुलिस व्यवस्था खामियों से मुक्त हो ऐसा भी नहीं है। दोषी को पकड़ने और उसे सजा देने की व्यवस्था दुरुस्त हो, इसके लिए पुलिस और न्याय व्यवस्था दोनों में सुधार की ज़रूरत है, जिससे देश का राजनीतिक नेतृत्व हमेशा बचता रहा है। हैदराबाद इनकाउंटर के बारे में भले ही यह दावा किया जा रहा हो कि इसमें दुष्कर्म के अपराधी मार गिराए गए, लेकिन पुलिस की ऐसी सक्रियता के दूसरे खतरे ज़्यादा बड़े हैं और कम से कम यह न्याय का विकल्प तो नहीं ही हो सकती। हैदराबाद की घटना के बाद आम लोगों में जो गुस्सा बना था, उसकी आंच केंद्र और राज्यों की सरकारें महसूस कर रही थीं। दुष्कर्म से जुड़े कानूनों और उसे लेकर पुलिस व्यवस्थाओं को दुरुस्त बनाने की जिस तरह की मांग हर ओर से उठ रही थी, वह बदलाव की उम्मीद बढ़ा रही थी।
ऐसा दबाव निर्भया मामले में भी बना था और कुछ एक बदलावों के बाद जब लोगों का गुस्सा ठंडा पड़ा तो चीज़ें फिर अपने ढर्रे पर लौट गईं। इस बार कुछ बदलाव करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी और एक इनकाउंटर ने ही लोगों का गुस्सा ठंडा कर दिया। जाहिर है इससे आम लोगों से ज़्यादा राहत की सांस सरकारों ने ली होगी। 100 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है 110 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। स्टार्ट होगा 4 सेकेंड बाद। डिक्टेशन को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके। स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट। हैदराबाद में सामूहिक दुष्कर्म के 4 आरोपी जिस तरह पुलिस मुठभेड़ में ढेर कर दिए गए, उसे लेकर केवल सवाल ही नहीं उठाए जा रहे हैं, बल्कि खुशी भी जताई जा रही है। पुलिस की कार्रवाई को सही ठहराने और यहां तक कि उसे न्याय की संज्ञा देने वालों में आम आदमी के साथ सांसद भी शामिल हैं। ऐसा तब है जब इस मुठभेड़ से जुड़े कई प्रश्न अनुत्तरित हैं और हर कोई इससे अवगत है कि पुलिस कई बार फर्जी मुठभेड़ों को भी अंजाम देती है। फर्जी मुठभेड़ें भीड़ की हिंसा का ही एक रूप है। यह जल्द सामने आना ही न्याय के हित में होगा कि हैदराबाद पुलिस ने जनाक्रोश के दबाव में आकर मुठभेड़ को अंजाम दे दिया या फिर उसने वाकई आत्मरक्षा में सामूहिक दुष्कर्म कांड के आरोपियों को मार गिराया। यदि इस सवाल का जवाब सामने आने के पहले ही एक बड़े वर्ग की ओर से हैदराबाद पुलिस की कार्रवाई को जायज बताया जा रहा है, तो इसकी जड़ में दुष्कर्म के मामलों का बढ़ना, महिला सुरक्षा का सवाल कहीं अधिक गंभीर हो जाना और न्यायिक तंत्र का शिथिल होना है। इस शिथिलता का शर्मनाक प्रमाण है 7 साल पहले देश को दहलाने वाले निर्भया कांड के गुनहगारों की दी गई सजा पर अमल न हो पाना।
किसी को सामने आकर यह बताना ही चाहिए कि आखिर निर्भया के गुनहगारों की सजा पर अमल में देरी के लिए कौन जिम्मेदार है। केवल यही नहीं, इस सवाल का जवाब भी मिलना चाहिए कि दुष्कर्म की घटनाओं के निस्तारण में ज़रूरत से ज़्यादा देरी क्यों हो रही है और ऐसे मामलों में दोष सिद्धि की दर इतनी कम क्यों है। क्या निर्भया कांड के बाद कानूनों में तमाम संशोधन यही दिन देखने के लिए किए गए थे? अगर नहीं तो फिर हालात जस के तस बल्कि उससे भी बदतर क्यों दिख रहे हैं? समाज को इन सवालों का जवाब मांगने के साथ ही इस पर भी गौर करना होगा कि दुष्कर्मी तत्व कहीं बाहर से नहीं आते, वे समाज का ही हिस्सा होते हैं। आमतौर पर ये वही तत्व होते हैं जो सरेआम महिलाओं पर फब्तियां कसते हैं और उन्हें वासना की पूर्ति का साधन मात्र समझते हैं। समाज को अपने बीच सक्रिय ऐसे तत्वों पर लगाम लगाने के लिए कुछ करना ही होगा। वास्तव में एक ओर जहां समाज को महिलाओं की ओछी निगाह से देखने वालों के खिलाफ सक्रिय होने की ज़रूरत है, वहीं दूसरी ओर नीति नियंताओं को यह समझने की ज़रूरत है कि संचार तकनीक के जरिए हो रहे अश्लीलता के प्रसार ने एक गंभीर सामाजिक समस्या का रूप ले लिया है। 110 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है अंतिम डिक्टेशन जो कि है 120 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। स्टार्ट होगा 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। इनकाउंटर पर पुलिस की कहानियों को सच मानने का चलन अपने देश में कभी नहीं रहा। यहाँ तक कि वे भी ऐसी कहानियों को सच नहीं मानते जो खुले तौर पर इनकाउंटर का समर्थन करते हैं और इसे ज़रूरी भी मानते हैं। लेकिन फिर भी हैदराबाद दुष्कर्म मामले के 4 आरोपियों के रात अंधेरे में हुए इनकाउंटर की जो कहानी तेलंगाना पुलिस ने पेश की है, उस पर सीधे तौर पर शक करने का हमारे पास कोई आधार नहीं है। हालांकि अगर उसकी कहानी सही मान ली जाए तब भी वह पुलिस की कार्यप्रणाली पर बहुत सारे सवाल खड़े करती है। यह तो पूछा ही जाएगा कि पुलिस ने ऐसी स्थितियां क्यों बनने दी जिसमें इतने बड़े और चर्चित कांड के आरोपी भागकर बच निकलने की सोच सकें। जाहिर है, अगर लीपापोती नहीं हुई और मामले की ठीक से जांच हुई तो बहुत सारे सच सामने आ जाएंगे। लेकिन इस मामले में ज़्यादा चिंता की बात कुछ दूसरी है। इस मामले में जिस तरह से खुशियां मनाने की खबरें आ रही हैं वे परेशान करने वाली हैं। खुशियों के इस मनोविज्ञान को समझना ज़्यादा कठिन नहीं है। बेशक इसके पीछे हमारी पुलिस और न्याय व्यवस्था की खामियां हैं, जिनसे यह धारणा बनी है कि देश में अपराधियों को शीघ्र सजा नहीं मिलती और पीड़ित को समय रहते न्याय नहीं मिल पाता। ऐसे में दुष्कर्म के आरोपियों को मार गिराया जाना कुछ लोगों को मानसिक राहत भी दे सकता है। वैसे एक धारणा यह भी है कि इस समय जब लोगों का गुस्सा उबाल पर है, लोगों को मानसिक राहत देने की गरज से ही इनकाउंटर का कदम उठाया गया है। तनाव के माहौल में आम लोगों से ऐसी प्रतिक्रिया की उम्मीद की भी जा सकती है, लेकिन दिक्कत तब आती है जब कुछ संसद सदस्य तक इनकाउंटर का स्वागत करते दिखाई देते हैं। हमने जो संवैधानिक व्यवस्था अपनाई है उसमें सजा देने की जिम्मेदारी न्यायपालिका की है, पुलिस के पास इसका अधिकार नहीं है। जबकि इनकाउंटर वाली सोच पुलिस को यह अधिकार देती दिखती है। यह ठीक है कि न्यायपालिका और न्याय व्यवस्था में बहुत सारी खामियां हैं, लेकिन पुलिस व्यवस्था खामियों से मुक्त हो ऐसा भी नहीं है। दोषी को पकड़ने और उसे सजा देने की व्यवस्था दुरुस्त हो, इसके लिए पुलिस और न्याय व्यवस्था दोनों में सुधार की जरूरत है, जिससे देश का राजनीतिक नेतृत्व हमेशा बचता रहा है। हैदराबाद इनकाउंटर के बारे में भले ही यह दावा किया जा रहा हो कि इसमें दुष्कर्म के अपराधी मार गिराए गए, लेकिन पुलिस की ऐसी सक्रियता के दूसरे खतरे ज़्यादा बड़े हैं और कम से कम यह न्याय का विकल्प तो नहीं ही हो सकती।
हैदराबाद की घटना के बाद आम लोगों में जो गुस्सा बना था, उसकी आंच केंद्र और राज्यों की सरकारें महसूस कर रही थीं। दुष्कर्म से जुड़े कानूनों और उसे लेकर पुलिस व्यवस्थाओं को दुरुस्त बनाने की जिस तरह की मांग हर ओर से उठ रही थी, वह बदलाव की उम्मीद बंधा रही थी। ऐसा दबाव निर्भया मामले में भी बना था और कुछ एक बदलावों के बाद जब लोगों का गुस्सा ठंडा पड़ा तो चीज़ें फिर अपने ढर्रे पर लौट गईं। इस बार कुछ बदलाव करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी और एक इनकाउंटर ने ही लोगों का गुस्सा ठंडा कर दिया। जाहिर है इससे आम लोगों से ज़्यादा राहत की सांस सरकारों ने ली होगी। हैदराबाद में सामूहिक दुष्कर्म के 4 आरोपी जिस तरह पुलिस मुठभेड़ में ढेर कर दिए गए, उसे लेकर केवल सवाल ही नहीं उठाए जा रहे हैं, बल्कि खुशी भी जताई जा रही है। पुलिस की कार्रवाई को सही ठहराने और यहां तक कि उसे न्याय की संज्ञा देने वालों में आम आदमी के साथ सांसद भी शामिल हैं। ऐसा तब है जब इस मुठभेड़ से जुड़े कई प्रश्न अनुत्तरित हैं और हर कोई इससे अवगत है कि पुलिस कई बार फर्जी मुठभेड़ों को भी अंजाम देती है। फर्जी मुठभेड़ें भीड़ की हिंसा का ही एक रूप है। 120 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन भी समाप्त हुआ। ऐसे प्रतिदिन आपको डिक्टेशन मिलता रहे, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें और बगल में जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसे तो जरूर से दबा लीजिए ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। धन्यवाद।